Direct current यानी दिष्ट धारा। Direct current क्या होता है? वह करंट जिसका मान व दिशा समय के साथ परिवर्तित नहीं होता है, उसे direct current अर्थात डीसी करंट कहते हैं। दिष्ट धारा वह धारा है जो सदैव एक ही दिशा में बहती है व जिसकी ध्रुवीयता नियत रहती है, जैसा कि हमें फिगर में दिखाई दे रहा है। डीसी का फ्लो एक ही दिशा में होता है, यह रासायनिक प्रभाव दर्शाती है, यह चुंबकीय प्रभाव दर्शाती है। दिष्ट धारा ऊष्मीय प्रभाव भी दर्शाती है। यह प्लस से माइनस की ओर बहती है। डीसी को एसी से पहले बनाई बनाया गया था। दिष्ट धारा के साथ ट्रांसफार्मर यूज़ नहीं किया जा सकता। Direct current का एक प्राइम एग्जाम्पल है इलेक्ट्रोकेमिकल सेल। अब हम देखते हैं direct current के सोर्स। हमें direct current कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है। Direct current solar cell या पीवी सेल से मिलता है। Direct current रासायनिक बैटरी से भी मिलता है। Direct current को डीसी जनरेटर से पैदा भी किया जा सकता है। अब हम देखते हैं direct current के यूज़। Direct current कहाँ कहाँ यूज़ होता है। हाथ घड़ियों में जो सेल डलता है उसमें direct current ही होता है। टीवी, रिमोट, दीवार घड़ियों पर डलने वाले सेल direct current होता है। मोबाइल बैटरी में भी 3.7 वोल्ट से 4.2 वोल्ट तक जो जिससे हमारा फ़ोन वर्क करता है, कार्य करता है, वो भी direct current से ही करता है। लैपटॉप बैटरी में 14 से 15 वोल्ट की direct current ही होता है। मोबाइल चार्जर की पिन में से भी दिष्ट धारा ही निकलती है जो मोबाइल चार्ज करती है। ड्रोन्स में लगने वाली 11.2 वोल्ट की लिपो बैटरी भी direct current की ही होती है। रेडियो वेव सिग्नल का पूरा सिस्टम direct current पर ही आधारित होता है। I hope आपको डिश direct current और अल्टरनेटिव करंट समझ आया होगा।